नमस्ते थर्ड आई में आपका स्वागत है अभी जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूं तब तक मुहम्मद जुबैर सहाब को सुप्रीम कोड से एक इंटरिम बेल मिल गई है लेकिन इस समय तक जब तक मैं आप से बात कर रहा हूं हो सकता है जब तक आप तक वीडियो सीटापुर से निकले है उसकी कुछ वीडियो वाना खड़े थे उसके बाद है दस साले दसुद कों को डिस्रिक जयल सीटापुर से निकाला गया है उसके बाद वो कहां है ये नहीं पता है कल उनसे जैसा वहां के पत्रकारों से बातचीत हुई और पता लगा कि कल सीतापुर में पुलिस वाले बाई रोड बैंगलॉर ले जाना चाह रहे थे इसकी उन्होंने शायद वहां कोड के जो भी मेजिस्टेट थे उनसे बाचीत की थी और लेकिन इनके वकील ने कहा जुबैर साब के कि भाई उत्तर पिदेश में गाड़ियां बहुत उलटती हैं खास करके जो रिमान रिमान पर कहा दी होते हैं तो इसलिए गाड़ी से नहीं तो शायद कोड ने कहा था ट्रेन से ले जाने का तो उनका व सकते हैं कि कितना कौन सी कितनी निरंकिश है ये सब बाते हैं देखे पहले ये ये भी समझना है कि ये हो क्यों रहा था और जो सीतापुर के केस की बात कर रहा है वो तो आपको वहां का मालूमी है दिल्ली वाला केस सीतापुर का केस ये जो तीन हिंदू साधू अपने को सा को मत्तब टाइमसान लिए के जो मालिक हैं उनको कहा था कि भई हेट मॉंगर्स कहा था इन लोगों को और किन तीन लोगों को कहा गया था यति नरसिंगानन सर्श्वती धर्वसंसत फिर्म वाले याद है ना है रहे बहर दौर में कितना क्या-क्या पता रहे थे दूसरे बजर बजरंग मुनी जी के बारे में मतला I was quite surprise आज सुप्रीम कोर्ट में खड़े होके अब वो SSG थे मतलब एक सरकार की सरकारी वकील की तरफ से बताया जा रहा था कि कितने बढ़ियां आदमी है और कितने उनका वो है बजरंग मुनी के लिए यह वही बजरंग मुनी है बतलब मैं मुझे यह लगता है कि आप बजरंग मुनी को आप खुद वो कर लिजे गूगल कर लिजे बजरंग मुनी हेट स्पीच और वो देख लिजे कि वो मुसलिम महिलाओं के लिए वो क्या कह रहे हैं वो कौन से शब्दों का आप वो कर रहा है और जानकारी के लिए बता की बेटी और तुम्हारे घर की क्या क्या बाते कर रहा है यह और उसको हमारे एक सरकारी वकील साहब खड़े होके सुप्रीम कोर्ट में डिफेंड कर रहे थी कि वह बहुत ही पहुंचे हुए सादू है उनको संथ महात्मा मालूम ने तीसरे सज्जन दिनको हेट मॉंगर की बात हुई थी वह आनन्सवरूप थे आनन्सवरूप जी हुआ है जो यह जो बजरंग मुनी और इन सब का वो बिलकुल सपोर्ट करते हो नहीं का तो इसमें क्या खराबी है इसमें उनको उनको यह बात बुरी नहीं लेकर लिए यह तीन लोग थे और इसके बाद और एक जून को सीता एक जून 2022 में सीता पुर में इनके अगेंस्ट F.I.R. हो गई थी अब यह अपने को सो कॉल्ड सादू कह लीजे आचारे कह लीजे यह जो भी है इसमें से सब इसमें से वो गि गिरिफतार होके फिरे बेल पे हैं प्राइमा फेज सी यह माना गया है F.I.R. में कि इन्होंने यह हेट स्पीज दी थी अब यह तो देखे ऐसा है कि बेल मिल गई है अब बाकी क्या सही है क्या गलत है यह तो कोट तैंक हरे कि मुकत्मा चलेगा इस पे आज सुप्रीम कोट ने यह जुबैर साहब को एक इंटरिम बेल दी है और वो थोड़ी कॉम्प्लिकेटेट सी बेल है इंटरिम बेल फॉर फाइव डेज और क्या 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 वो समझना इतना असान नहीं है क्योंकि जुबैर साहब की तरफ से एक पेटिशन मूव होई ती जिसमें उन्हें कहा जान का खत्रा है उन्हें बताया था कि क्या क्या चीज़ें इस बीच एक एक नया मोड और आ गया है इसमें और वो आपके साथ डिसकस करके मैं थोड़ा सा मैं जैसे समझ रहा हूं वो आपको भी बताना चाहूंगा जर्मनी ने अपना कंसर्ण दिखाया है कि यह जो तरह की बाते हैं पहला जो जर्मनी जिसके हां हिटलर ने मतब दुनिया की रीसेंट हिस्ट्री का सबसे बड़ा नरसंगार किया था वो अब मुझे अब हमें पाट पड़ा रहा है मानवता का डिमोक्रिसी का अब उसके दो पक्ष हो सकते हैं मैं इसलिए कह रहा हूं उसके दो पक्ष हो सकते हैं कि एक पक्ष ये है कि वो इन सब तरासिदियों से गुजरा है उसने ये जाना है कि इस तरह के चीजों का एंड क्या होता है और आज वो इस स्थिति में ये बताने कि कि अगर आप ये जो कर रहे हैं उससे आपकी क्या-क्या समस्याय हो सकती है एक उसक बख्षे भी है कि वो अब हमें यह सखा रहा है जिसको कहें वो तो वो कतर जैसा देश वो भी आज विश्व गुरू को यह बता रहा है कि आप किया किस तरह की और हो टिपड़ी कर रहा हमारे उस पर और कतर की साइज मैं ऐसे आपको मतलब आपकी नौलिज के लिए बता दू कतर का टोटल पॉपलेशन साड़े अठाइस लाख है साड़े अठाइस लाख टोटल पॉपलेशन है और हिंदुस्तान का जो एक लोगसभा छेतर है मलकागिरी आंदर प्रदेश में उसके केवल वोटरों की संक्या साड़े इकत्तिस लाख है अठारा साल से कम वाले बच् प्रदेश हमें यह बता रहा है कि आप मानव अधकार का कैसे लंगन कर रहे हैं आप लोगों के धार्मिक भावनाओं को कैसे ठेक पहुंचा रहे हैं और हमें यह सुनना पढ़ रहा है यह हम लोग कह रहे हैं कि इंटरनल मामला है जर्मनी को हम उस तरह से वह बात नहीं कर स देखिए दो-तीन चीज़ें समझना होगा आज जो दुनिया है वो ग्लोबल विलेज है इट सा सीमलिस थे आज आप एक वाटर टाइट उसमें नहीं रह सकते हैं कि मैं ऐसा हूं मैं जैसा करना चाहूंगा वैसा करूंगा आप अपनी चार दिवारी के अंदर बंद होके न अजाद में हैं उनकी वर्क फोर्स हैं वहाँ से आप किया एक सपोर्ट आपका एक जो अर्निंग है फरन्फंड की अर्निंग वहाँ से होती है तो यह कहना कि ने उससे हम से कोई मतलब नहीं यह सब्बब नहीं और सिरु हिंदूस्तान नहीं दुनिया का कोई भी देश में कि आपने जिन को आप बात में जिने को आप हो ईपने ये तो रोज की रोज की नहीं हो गई है क्योंकि मैं एक चीज़ में से कहा हूं यह लगता है इस पार्टी को ना कि यह से वोट का फाइदा होता है दुनिया वोट के बियॉड भी है जैसे आप परिक्षा देते हैं ना केवल परिक्षा में कितने अंक आ रहे हैं वो हो सकता है कि आपको कोई नौकरी मिल लेकिन क्या केवल अंक आना ही किसी भी व्यक्ति का किसी भी बच्चे का किसी का भी उससे आप ओवरॉल उसकी परस्नालिटी उसको आप जज़ कर सकते हैं दूसरा पक्षा मुझे ऐसा लगता है मेरा जो गट फीलिंग है अना कि ये सरकार बहुत अन्प्रेक्डिक्टरिबल है ये नय नय किरितमान रोज बनाती है लेकिन दूसरा पक्षिय है कि अब मुझे ऐसा लगता है कि लोगों को जब ये जुबहर वहाँ चले थे बहुत इस तरह का ट्विटर पर भी देख रहे थे कि जुबहर की जान को खत्रा था जो उसनों ने सुप्रीम कोर्ट में भी कहा और एक जान तो ये कोई दूसरा कहीं आके कुछ ऐसा न कर दे लेकिन कुछ स्टेट ने अपनी ये बना रखी है कि अगर हमारे यह आओगे तो फिर तो हम ठीक करी लेंगे और लोगों को इसमें आनन दाता है इसमें एक समानता मैं देख रहा हूं कहीं से जोर्श फिनांडेस एमर्जेंसी की बात कर रहा हूं क्योंकि आज कुछ लोग कहते हैं एमर्जेंसी से भी बुरे हाला थे जोर्श फिनांडेस एमर्जेंसी में वो जब बड़ादर दैनमाइट के बाद पकड़ लिये गए थे तो एक स्टेज ऐसी आई थे ऐसा बाना जा रहा था कि उनको जेल में मरवा दिया जाएगा इस तरह की बात थी लेकिन फिर सोशलिस इंटरनेश्टल ने और खास करके जर्मनी के विली ब्रैंड जो वहाँ के चांसलर थे चांसलर ब्रूनो क्रेस्की आफ उस्ट्रिया और अलफ पामे अगर आपको स्वीडन के प्राइमिस्टर किया दो ये तीन लोगों ने दुनिया में मोहिम चला ही थी और जोर्ज की जान अगर इस तरह का था जैसा जोर्ज भी मानते थे हिंदुस्तान में चाहे कुछ कर ले उनकी जान सुरक्षत थी तो मैं ये चीज इसलिए कह रहा हूँ कि अब चुकि एक ये इंटरनेशनल इशू बन गया बहुत आसान नहीं होगा और एक मुझे अजीब सी चीज लगती है कि ये जब भी दुनिया के जर्मनी तो कोई इसलामिक देश नहीं है न जब भी इस तरह की बात आई है तो सोशलिस इंटरनेशनल हो या जर्मनी हो या इस तरह के देश हो उन्हों ये हिंसान में ये दिक्कते हैं मैं इसको यही छोड़ दे रहा हूं आपके विचार के लिए बीच में आज एक और ख़बर आई हैं विचिस डिस्टरबिंग मैं मैं ओवराल देश की एक हालात के आप से चर्चा कर रहा हूं एक पर्टिक्लर तरह की एक स्टाइल की एक राजनीत दुनिया में बहुत से लोग कर रहा हैं बहुत से लीडर हैं नाम क्या लें क्योंकि मालूम ने भी या कहां क्या हो ट्रम् साफके राजनीत थी क्या हुए किस तरह से लोग पर चड़े और कहां कहां दोड़े और क्या क्या वह वह बॉरिस जौंसन साब को बोजो बोजो जी का क्या हुए एक तरह की इनकी भी राजनीत थी सब इवेंट मैनेजर बहुत अच्छा दुनिया में दद दिखाना और शिंजो आबे जिनको आज जापान में गोली मारके उनकी हत्या हो गई है कि कहना सिर्फ मुझे मैं मैं जो कहना चाहरा हूं कि कुछ लोगों को दुनिया के कुछ लीडर्स को ऐसा लगता है कि इस तरह की चीजें लोगों का ध्यान उधर चेंज करके इवेंट करके बड़ कियेगा कि जो ये जुबैर साहब को जो भी पांच दिन का रिलीव मिला है उसके जस्ट बात रोहित रंजन साहब की पेटिशन लगी हुई थी और रोहित रंजन साहब की पेटिशन उसके जस्ट बात थी उनको रिलीव भी मिल गई उनको ये हो गया कि नहीं नहीं ये जो क Supreme Court में ये रोहित रंजन जी ने जो अपनी प्ली लियो ये लिया कि ये एनाई से आई थी ये जो राहुल गांदी की थी हमारा एक ठ्रीनी एडिटर था उसने गलती से सब कर दिया और जब ये फिर मेरे सग्ञान माया तो हम लोगों ने इसको तुरंटी कर दिया आपने तुर जाएंगे आपने कोट के डर से वह डेलीट की आप ना हो आपने सेशन नहीं किया था तो यह सब यह सब और आपने रात में अहीं किया था आपने दूसरे दिन आके भी सब तो आप भी अब आ जाएंगे DNA में तो अब आप तो ZTV के और बड़े पत्र पे पहुंच जाएंगे, आपका पैसा भी बढ़ जाएगा, आपका मान सम्मान भी बढ़ जाएगा, जरा एक बार कभी ऐसी गलती किसी भाश्वा के नेता के लिए करके दिखाईएगा, अभी मैं इसले कह रहा हूं कि UP पुलिस को जब चाथिस गड़ के उपका दिया गया, अब उसके बाद इनको भगा दिया, चाथिस गड़ की पुलिस ने काए भगोडे हैं, और उसके बाद ये जब सुप्रीम कोट जाते हैं, तो आप एक चीज और सोच लीजे, उसी बेंच में ये ये केश भी लगा था, configurUp का केश पहले था, अगर एक विजार करिये, कि अगर इनको ये रिलीव दे देते जो रोहित रंजन जी को है और जुबैर को रिलीव नहीं देते तो क्या होता? इनको पूरी complete relief दी गई है जुबैर को conditional 5 दिन की मैं इस से जादा नहीं कहूंगा क्योंकि 2018 का जो जो इनका case है जुबैर का दिली वाला वो proven है, वो कहरा है मैं नहीं कहा था उसने एक बार भी यह नहीं कहा कि मैंने मैं मुझसे गलती से हो गया कहीं नहीं कह रहा है जो हमारे रोहित रंजन जी कह रहा है एक सबसे ताजोब वाली बात है मैं उसमें शीतल जी एक हम लोगों के साथ ही है अच्छे पत्रकार है उन्होंने एक चौकाने वाली बात बताए उन्होंने पताया है कि इनको जब पुलिस रिमांड दी गई वो तो चार दिन का क्यों दिया गया है सबको पताता हूँ एक उससे जमात पूर्ण बाद जब चार दिन के बाद इनको जुडिशल कस्ट्री दी जा रही थी तो दियर से दो बज़े के बीच में दिल्ली डी सी पी ने आके मीडिया के सामने बाइट दे दी कि ये ये ओर्डर हुआ है और इधर ये ओर्डर नहीं हुआ था साड़े पांच छे बज़े तक जुबैर के वकील ये पूछ रहे है कि क्या हुआ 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 क्या पतला 12 सवा 12 वजे यह आगया सवा 12 साड़े 12 तक सबको आ गया था सुप्रीम कोट का ओडर है अब यह वह करना कि नहीं मेरे पास यह कॉपी नहीं हो उसमें नीचे जो तंग करते हैं आपको बाबू आबू आप कहीं जाई यह सब्सक्राइब ने इसकी दूसरी कॉपी नहीं हम हैं दक्सकत है अग्साब का ने मोहर नहीं लगी है इसमें गोल वाली नहीं लगी है मोहर लंबी वाली लगी है हम लोग इसको जेलते हैं तो अभी तक सुप्रीम कोट के उसके बाद भी इनका वेरबाउट नहीं पता है जो जो मुझे अफसोस यह भी होता है कि सरकार का हैं वो पूरे तरह से आज सुबह वो जब अपोस कर रहे थे जुबैर के इस पेटीशन का तो उसकी टेक्निकलिटी को इतना बता रहे थी यह नहीं कहा उन्होंने प्राना और नहीं किया मतलब साथ तारिक को दिन में जो बारा बजे कारवाई हुई थी उसका बताया लेकि या मिसलीट के अध्या दी एक शब्द भी वो सॉलिस्टर जनरल साहाब यह नहीं कहें जब रोहित रंजन की पेटिशन आए कि साहाब बिना पेटिशन के आपने डेट लगा दी थी पेटिशन ही नहीं आई थी और डेट लग गई थी मेरी याददाश में यह पहली बार मेरी मेरी जितनी याद है पहली बार ऐसा हुआ है कि बिना पेटिशन के वो कोई वकील अपियर भी हो जा रहा है डेट भी लग जा रही है चलिए उमीद है कि जब तक मैं आप तक यह पहुँचेगा तब तक जुबैर का कुछ न कुछ अतापता मिल जाएगा पता लग जाएगा और शायद सदुद्धी आ देश कंस्टिशन से चलता है देश जूडिशरी जैसा और दिये उसको मान रखा जाएगा उसका सम्मान हो जाएगा और जुबैर को पता भी लग जा झाले लेलेगा.